तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए आज की इस वीडियो में bpsc tre 3.0 के लिए द प्लेटफॉर्म बुक का पहला यहाँ पर मॉडल practice set देखने वाले हैं। देखिए इसमें जो है आपको 120 प्रश्न सामान्य अध्ययन से देखने को मिलेंगे और 30 प्रश्न जो है भाषा का दिया है। तो आज की इस वीडियो में सामान्य अध्ययन के 120 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए शुरू के जो 30 प्रश्न है वह भाषा के हैं, इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको जो है इसमें जो सामान्य अध्ययन के प्रश्न दिया गया है उसी को केवल यहाँ पर कराने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है कि इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखी। पहला ऑप्शन है C F Andrews, B option है एम जी रानाडे और सी है बी डी सावरकर और डी है उपयुक्त में से एक से अधिक और ई है यहाँ पर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह होगा option number E, India for Indians जो पुस्तक के लेखक हैं वह हैं सी आर दास। कौन है? सी आर दास हैं। ठीक है, तो इसलिए इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन ई हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर बोला गया है कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन है कि डॉक्टर एनी बेसेंट थियोसफिस्ट थी, ये बात सही है। यहाँ पर थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय यहाँ पर देख लीजिए मद्रास में है, यह भी बात जो है सही है। यहाँ पर देखिए है कि महात्मा गांधी का जन्म गांधीनगर में हुआ था, ये जो है गलत है। महात्मा गांधी का जो जन्म हुआ था वह हुआ था आपका गुजरात के पोरबंदर में। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के आंदोलन को राजनैतिक फिरौती कहा। तो देखिए इनमें से आपका हो जाएगा right answer option number C, Lord Linlithgow. इन्होंने गांधी जी के आंदोलन को राजनैतिक फिरौती कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि वर्धा में सेवाग्राम आश्रम को किसने स्थापित किया। तो देखिए वर्धा में जो सेवाग्राम आश्रम था उसकी स्थापना किए थे महात्मा गांधी। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देवबंद के उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो देखिए इनका नाम था अबुल कलाम आजाद। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि फरवरी 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष निम्नलिखित में कौन थे। तो देखिए जो फरवरी 1928 में जो सर्वदलीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था उसका अध्यक्ष थे doctor M A Ansari. Option B हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बोला गया है कि एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति लक्ष्य था। तो देखिए एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति का लक्ष्य जो था वह था असहयोग आंदोलन का। ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि गांधी जी के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है। तो देखिए इनमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्याग्रह का उपदेश शत्रु को पराजित करना। ठीक है, यही जो है कथन यहाँ पर सही नहीं है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ था। तो देखिए बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन जो हुआ था वह 1931 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि बिहार किसान सभा से कौन नहीं जुड़ा था। तो देखिए बिहार किसान सभा से यहाँ पर कार्यानंद शर्मा जुड़े थे, स्वामी सहजानंद जुड़े थे, यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद नहीं जुड़े थे, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि निम्न में से किस अवधि में बाल गंगाधर तिलक अंग्रेज कैद जेल में रहे। देखिए यहाँ पर बात किया जाए बाल गंगाधर तिलक को तो यहाँ पर अठारह सौ बेरासी में इनको चार माह का कारावास की सज़ा मिली थी और 1908 में उनको छः वर्ष के कारावास की सज़ा मिली थी। तो यहाँ पर दो ऑप्शन सही है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान स्वतंत्रता सेनानी चित्तू पांडे के नेतृत्व में कहां पर स्वतंत्र समानांतर सरकार का गठन किया गया था? तो ये किया गया था आपका संयुक्त प्रांत के बलिया में। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि न्यायाधीश किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब, कहां और किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास जो है 1908 में किया गया मुजफ्फरपुर में प्रफुल्ल चौकी और खुदीराम बोस के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोला गया है कि लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर भारत में कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास में तीन विश्वविद्यालय स्थापित किए जाएं किए जाएं, यह सिफारिश प्रावधान निम्न में से किस एक्ट के तहत किया गया? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका अठारह सौ चौवन का चार्ल्स वुड डिस्पैच। ठीक है, यही जो है, यही एक्ट के तहत जो है तीन विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया, कलकत्ता में, बॉम्बे में और मद्रास में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि फ्री हिंदुस्तान प्रकाश पत्र का प्रकाशन निम्न में से किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया था तारकनाथ के द्वारा, अब तारकनाथ दास के द्वारा। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि 1920 के असहयोग आंदोलन के दौरान राहुल सांकृत्यायन किस क्षेत्र में सक्रिय थे? तो देखिए राहुल सांकृत्यायन जो है ये छपरा में, छपरा से सक्रिय थे। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन का मांग सर्वप्रथम कब की थी? तो ये किए थे 1940 ईस्वी में। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आई आईएनए बचाओ समिति में शामिल अग्रणी वकील कौन कौन थे? तो देखिए अग्रणी जो इसमें आईएनए में वकील थे वह थे यहाँ पर भूला भाई देसाई, तेज बहादुर सप्रू और पंडित जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो पटना उच्च न्यायालय की जो स्थापना हुई थी वह हुई थी 1916 में। ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन तथा उससे पहले के कुछ वर्षों से बिहार के महिला स्वतंत्रता सेनानी में बहुरिया रामस्वरूपा देवी का नाम एक अति प्रमुख नाम है। वह बिहार के किस क्षेत्र की रहने वाली थी? तो देखिए बहुरिया रामस्वरूप देवी जो थी ये भागलपुर की रहने वाली थी। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सी जनजाति दिवाली को शोक का त्यौहार मनाती है? तो देखिए ये जो है थारू जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए बोला गया है कि किस नदी की घाटी गहरी खंड भूमि के लिए विख्यात है? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चंबल नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो ये जो है आपका ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक रहती है। तो देखिए पृथ्वी पर जो मरुभूमि होने की संभावना अधिक रहती है वह 23 डिग्री अक्षांश के पास। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के वित्तीय लेखों का परीक्षण कौन करता है? तो राज्य के वित्तीय लेखों का जो परीक्षण करता है वह करता है यहाँ पर भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षण। यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि कैबिनेट में सम्मिलित होती है। तो कैबिनेट में जो है यहाँ पर केवल कैबिनेट मंत्री सम्मिलित होते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो देखिए राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए 35 वर्ष का आयु होना ये जरूरी है, देश का नागरिक होना यह भी जरूरी है। यहाँ पर पढ़ा लिखा ये जो है जरूरी नहीं है, आवश्यक नहीं है, इसलिए ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए बोला है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय निम्न में से किस रिट को जारी कर सकता है? तो ये जारी आपका करता है यहाँ पर बंदी प्रत्यक्षकरण, ऑप्शन बी सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो बोला है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद में कौन सा विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? तो ये लगाता है आपका अनुच्छेद चौदह, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि नीचे दिए गए राज्य को भारत संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का सही कालानुक्रम कौन सा है? तो देखिए इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी नागालैंड, उसके बाद यहाँ पर हरियाणा, उसके बाद सिक्किम, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला गया है कि राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है, यह वक्तव्य किस धारणा की व्याख्या करता है? तो ये करता है आपका कल्याणकारी राज्य का, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन से शब्द बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए? तो ये जोड़े गए आपका समाजवाद और पंथ निरपेक्षता, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका, और यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला गया है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको जो है मिलान करना है। देखिए संवैधानिक प्रावधान है और किस यहाँ पर स्रोत से लिए गए हैं ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है आपका विधि का शासन, अगर अगर विधि का शासन की बात किया जाए तो ये लिया गया है आपका इंग्लैंड से। कहाँ से लिया गया है? ये आपका जो है इंग्लैंड से लिया गया है। वैसे ही अगर विधि द्वारा स्थापित, यहाँ पर विधि द्वारा स्थापित की बात किया जाए तो ये आपका जो है ये आपका लिया गया है जापान से, ठीक है, जापान से ये लिया गया है। और बात किया जाए यहाँ पर राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधायक को सुरक्षित रखना, तो ये आपका यहाँ पर लिया गया है कनाडा से। और बात किया जाए विस्तृत उभयनिष्ठ सूची की, तो ये लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर यहाँ पर बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा right answer, option B. Next question की बात किया जाए तो बोला है कि भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया। तो भारतीय संविधान का जो प्रथम प्रारूप तैयार किया गया वह किया गया था बी एन राव के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो देखिए यहाँ पर जो है आपका करंट अफेयर्स भी यहाँ पर दे दिया गया है। तो बस आज के लिए इतना ही। फिर जो है जितना भी इसमें क्वेश्चन बचा है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद।